तो बच्चों, हमने जो भी स्वर पढ़े हैं, अब हम करते हैं उसका अभ्यास। सबसे पहले देखिए, योग्यता परीक्षण। योग्यता परीक्षण यानी कि हमने क्या क्या सीखा है। बच्चों, यहाँ पर देखो, निम्नलिखित को पढ़कर सुनाइए। हमें कुछ वर्ण दिए गए हैं, पहले हम इन्हें पढ़ते हैं। जैसे कि अ, पढ़िए मेरे साथ साथ, री, उ, अंग, ए, औ, अहा। अब आगे बढ़ते हैं। चित्र के नाम के पहले अक्षर का चिन्ह लगाइए। तो बच्चों, यहाँ हमें कुछ चित्र दिए गए हैं, उसके नाम के पहले अक्षर के आगे हमें सही का चिन्ह लगाना है। तो आइए इसे करते हैं। पहला चित्र पहचानिए बच्चों, यह है औरत, तो आप औ के आगे सही का चिन्ह लगाएंगे, ठीक है। ये क्या है बच्चों? यह है ऋषि, तो आप री के आगे सही का चिन्ह लगाएंगे। वेरी गुड। और ये है बच्चों अंगूर, तो आप अंग के आगे सही का चिन्ह लगाएंगे। इसी तरह यह है बच्चों एड़ी, तो आप ए के आगे सही का चिन्ह लगाएंगे। वेरी गुड। आगे बढ़ते हैं अब। चित्रों को पहचान कर उनके नाम के पहले अक्षर लिखिए। बच्चों, यहाँ हमें कुछ चित्र दिए गए, पहले उन चित्रों को हम पहचानते हैं, उसके नाम के आगे पह, उसके नाम का पहला अक्षर लिखते हैं। जल्दी से पहचानो, ये पहला चित्र किसका है? ये पहला चित्र है बच्चों आम, तो आप यहाँ आ लिख देंगे। वेरी गुड। और यह है बच्चों ई, तो आप यहाँ पर इमली लिख देंगे, ठीक है। यह है उल्लू, तो आप यहाँ पर ऊ लिखेंगे। इसी तरह यह है बच्चों ओखली, तो आप यहाँ पर ओ लिख देंगे। वेरी गुड। आगे बढ़ते हैं। अ से अह तक लिखिए, ठीक है बच्चों। हमें क्या करना है, अ से लेके अह तक लिखना है। ये सभी स्वर है ना, तो आइए इन्हें लिखना शुरू करते हैं। सभी बच्चे मेरे साथ साथ लिखेंगे। तो बच्चों आप लिखिए सबसे पहले अ, इसके बाद आ, इ, ई, उ, ऊ, री। अब लिखेंगे बच्चों आप ए, आई, ओ, औ, अंग। अब लिखेंगे आप अह। तो बच्चों, हमने अ से लेकर अह तक सब लिख दिया। तो चलिए अब आगे बढ़ते हैं। सभी ने कर लिए ना? तो बच्चों, ये हमने क्या पढ़े थे? ये हमने स्वर पढ़े थे और जिनका हमने योग्यता परीक्षण किया है। तो चलिए बच्चों, अब हमने जो व्यंजन पढ़े हैं क से लेके यहाँ तक, उनका योग्यता परीक्षण करते हैं। सबसे पहले देखिए बच्चों, योग्यता परीक्षण में हमें क्या क्या दिया गया है। निम्नलिखित को पढ़कर सुनाइए। बच्चों, हमें कुछ वर्ण दिए गए, आइए इन्हें पढ़ते हैं कि हमें आते हैं या नहीं आते। हमें तो सारे वर्ण आते हैं जो भी पढ़े हैं। जैसे बच्चे क्या लिखा है? ग, यह है क, अंग, छ, झ, ज और च। अब आगे बढ़ते हैं। चित्र के नाम के पहले अक्षर पर सही का चिन्ह लगाइए। तो बच्चों, हमें कुछ चित्र दिए गए, चित्र के नाम के पहले अक्षर पर सही का चिन्ह लगाते हैं। देखिए जरा, पहला चित्र पहचानिए। पहला चित्र किसका है? पहला चित्र है बच्चों खरगोश का। तो आप ख के आगे सही का चिन्ह लगाइए। वेरी गुड। और ये चित्र बच्चों किसका है? जहाज का। तो आप ज के आगे सही का चिन्ह लगाएंगे। ये है बच्चों घड़ी। तो घड़ी आती है घ से, आप घ के आगे सही का चिन्ह लगाएंगे। यह है बच्चों झंडा। झंडा आता है झ से, तो आप झ के आगे सही का चिन्ह लगाएंगे। वेरी गुड, सभी बच्चों ने किया ना मेरे साथ साथ ये कार्य? वेरी गुड। तो चलिए बच्चों अब आगे बढ़ते हैं। चित्रों को पहचान कर उनके नाम के पहले अक्षर लिखिए। बच्चों यहाँ हमें कुछ चित्र दिए गए हैं, ठीक है, उन चित्रों को पहचानते हैं और उनके नाम का पहला अक्षर लिखते हैं। जरा बताओ ये चित्र किसका है? ये चित्र है बच्चों छाता, तो आप यहाँ पर छ लिख देंगे, ठीक है। ये क्या है बच्चों? यह है चम्मच, तो आप यहाँ पर च लिखेंगे। यह है बच्चों गमला, तो आप यहाँ पर ग लिख देंगे। और यह है बच्चों कबूतर, तो आप यहाँ पर क लिख देंगे, ठीक है। तो चलिए अब आगे बढ़ते हैं। क से यहाँ तक लिखिए। तो बच्चों हमें क्या करने के लिए कहा गया है? क से लेके यहाँ तक लिखना है। तो चलिए सारे बच्चे मेरे साथ साथ लिखिए। सबसे पहले हम लिखेंगे क, फिर लिखेंगे ख, ग, घ और अंग।
अब इसके बाद क्या आएगा बच्चों? च। आप लिखिए। छ, ज, झ। और ये है बच्चों या। ठीक है तो चलिए अब आगे बढ़ते हैं। तो चलिए बच्चों अब आगे बढ़ते हैं। जो व्यंजन हमने आगे पढ़े हैं, अब हम करेंगे उसका अभ्यास यानी कि योग्यता परीक्षण। तो देखो बच्चों, हमें पहला क्या दिया गया है? निम्नलिखित को पढ़कर सुनाइए। यहाँ हमें कुछ वर्ण दिए गए हैं, हम इन्हें पढ़ते हैं। सबसे पहले देखिए क्या है? यह है बच्चों ठ, ड़, अणे, द, त, न और यह है ट। चलिए अब आगे बढ़ते हैं। चित्र के नाम के पहले अक्षर पर सही का चिन्ह लगाइए। बच्चों में कुछ चित्र दिए गए, उसके नाम के पहले अक्षर पर सही का चिन्ह लगाते हैं। बच्चों ये क्या है, जल्दी पहचानो। यह है बच्चों टमाटर। टमाटर आता है ट से, तो आप ट के आगे सही का चिन्ह लगाएँगे। इसी तरह ये चित्र है नल। नल आता है न से, तो आप न के आगे सही का चिन्ह लगाएँगे। ये देखो, वेरी गुड, मेरे साथ साथ लगाइए सभी बच्चे। ये है बच्चों ढक्कन। ढक्कन आता है ढ से, तो अब ढ के आगे सही का चिन्ह लगाएँगे। यह है बच्चों दवात। दवात आता है द से, तो आप द के आगे सही का चिन्ह लगाएँगे। अब हम आगे बढ़ते हैं। चित्रों को पहचान कर उनके नाम के पहले अक्षर लिखिए। तो बच्चों यहाँ हमें कुछ चित्र दिए गए, ठीक है, इन चित्रों को पहले पहचानते हैं, फिर उसके नाम का बच्चों पहला अक्षर लिखेंगे। जैसे कि ये चित्र पहचानो किसका है? ये चित्र है बच्चों ठठेरा। तो ठठेरा आता है ठ से, हम क्या काम करेंगे, हम यहाँ पर ठ लिख देंगे। वेरी गुड। और ये क्या है बच्चों? यह है धनुष। धनुष आता है ध से, तो हम यहाँ पर ध लिख देंगे। ये क्या है बच्चों? यह है डलिया। डलिया आती है ड से, तो हम यहाँ पर ड लिखेंगे। और ये चित्र है तरबूज। तरबूज आता है त से, तो हम यहाँ पर त लिखेंगे। ठीक है, चलिए अब आगे बढ़ते हैं। तो बच्चों आगे देखो क्या दिया है, ट से न तक लिखिए। ठीक है, तो बच्चों देखो ट, ठ, ड़, ढ और अणे। ठीक है, आगे देखो, ट, थ, द, ध, न। सभी ने मेरे साथ साथ लिखा है ना? वेरी गुड। तो बच्चों हमने ट से लेके न तक लिख लिया। अब हम आगे बढ़ते हैं। यह अभ्यास कार्य पूरा हुआ हमारा। तो चलिए बच्चों, आगे हमने जो भी वर्ण पढ़े हैं अब हम करते हैं उसका अभ्यास। सबसे पहले देखिए योग्यता परीक्षण, यानी कि हमने क्या-क्या सीखा है, हम कितने योग्य हुए हैं। निम्नलिखित को पढ़कर सुनाइए। तो बच्चों यहाँ कुछ वर्ण दिए गए हैं, जरा इन्हें मेरे साथ पढ़िए तो आप पढ़ पाते हैं या नहीं पहचान पाते हैं। देखो बच्चों, यह है ल, वेरी गुड, आप खुद से पढ़िए जरा, यह क्या है? या, बहुत अच्छे। यह है बच्चों र, यह है फ, भ, म और यह है ब। आगे बढ़ते हैं अब। चित्र के नाम के पहले अक्षर का चिन्ह लगाइए। बच्चों हमें यहाँ कुछ चित्र दिए गए, उसके जो चित्र है उसके नाम के पहले अक्षर के आगे हमें सही का चिन्ह लगाना है। पहले देखो ये क्या है? बतख। तो आप ब के आगे सही का चिन्ह लगा दीजिए। यह है पतंग, तो आप प के आगे सही का चिन्ह लगा दीजिए। और यह है बच्चों रथ, तो आप र के आगे सही का चिन्ह लगा दीजिए। और यह है बच्चों लट्टू, तो आप ल के आगे सही का चिन्ह लगा दीजिए। अब आगे बढ़ते हैं। चित्रों को पहचान कर उनके नाम के पहले अक्षर लिखिए। बच्चों यहाँ हमें कुछ चित्र दिए गए हैं, हम पहले उन चित्रों को पहचानेंगे और उसके बाद उसका नाम का पहला अक्षर लिखेंगे। जैसे ये पहचानो बच्चों क्या है? यह है भगत, तो आप यहाँ पर भ लिखेंगे। ठीक है। ये क्या है बच्चों? यज्ञ, तो आप यहाँ पर य लिख देंगे। और ये है मछली, तो आप यहाँ पर म लिखेंगे। ये क्या है बच्चों? फल, तो आप यहाँ पर फल लिख देंगे। ठीक है, तो चलिए अब आगे बढ़ते हैं। द से ल तक लिखिए। तो बच्चों हमें द से ल तक लिखना है। आइए इन वर्डों को हम लिखते हैं, मेरे साथ लिखिए सभी बच्चे। अब हम लिखेंगे द से लेके ल तक। सबसे पहले आप यहाँ लिखिए द, सभी बच्चे मेरे साथ साथ लिखिए, ध, न, प, फ, ब, भा, मा, या, रा और ये है बच्चों ला, ठीक है? तो चलिए हमने यहाँ तक कर लिया, अब हम आगे बढ़ते हैं। तो चलिए बच्चों, अब हम आगे बढ़ते हैं। हमने जो भी वर्ण पढ़े हैं आगे के, अब हम करेंगे इसका योग्यता परीक्षण। योग्यता परीक्षण। निम्नलिखित को पढ़कर सुनाइए। चलिए बच्चों, यहाँ कुछ वर्ण दिए गए, पहले हम इन्हें पढ़ते हैं। सबसे पहले देखिए श, ह, य, त्र, श, छ और श्र, ठीक है? अब आगे देखिए, चित्र के नाम के पहले अक्षर पर सही का चिन्ह लगाइए। तो बच्चों, यहाँ हमें कुछ चित्र दिए गए हैं। इन चित्रों के नाम के आगे का पहले अक्षर पर सही का चिन्ह लगाते हैं। जरा देखो तो बच्चों, पहला चित्र पहचानो किसका है? यह है बच्चों शलजम। तो आप श के आगे सही का चिन्ह लगाएँगे। और ये कौन है बच्चों? यह है ज्ञानी। तो आप य के आगे सही का चिन्ह लगाएँगे। और ये कौन है? यह है बच्चों श से षटकोण। तो आप श के आगे सही का चिन्ह लगाएँगे। और यह है त्रिशूल। तो आप त्र के आगे सही का चिन्ह लगाएँगे। तो चलिए अब आगे बढ़ते हैं। चित्रों को पहचान कर उनके नाम के पहले अक्षर लिखिए। बच्चों, यहाँ हमें कुछ चित्र दिए गए, इन्हें पहचानते हैं और इनके नाम का आगे का पहला अक्षर लिखते हैं। तो पहला चित्र पहचानो किसका है? ये है बच्चों श्रमिक, जो आता है श्र से। तो आप यहाँ लिख देंगे इस तरह से बच्चों श्रमिक। ठीक है, ये कौन है बच्चों? यह सपेरा है। तो आप यहाँ पर स लिखेंगे। और ये है बच्चों क्षत्रिय, तो आप यहाँ पर छ लिखेंगे। और यह है बच्चों हल, तो आप यहाँ पर ह लिखेंगे। ठीक है, चलिए अब आगे बढ़ते हैं। ये वो से ढ तक लिखिए। तो चलिए बच्चों लिखना शुरू करते हैं। आप यहाँ लिखेंगे बच्चों व, वा के बाद आएगा श, श, स, ह, छ, त्र, ज्ञ और फिर आएगा बच्चों ड़, और यह है बच्चों ढ। ठीक है? तो चलिए अब आगे बढ़ते हैं। तो बच्चों यहाँ देखो, क्या भूले, क्या याद रहा। आइए इसे पहचानते हैं कि हमने क्या भूला है और कितना हमें याद रहा है। सभी बच्चे मेरे साथ साथ पढ़ेंगे। क, ऐ, अ, ए, अंग, च, उ, ई, प, औ, अंग, त्र, य, ख, रि, घ, आ, अ, उ, श्र, छ, फ, ब, ह, म, ज, ग, ञ, थ, भ, ड़, न, र, ल, ट, द, ध, ढ, ड, स, व, ठ, छ, य, झ, त, श, श, ड़, ध, इ, ओ। ठीक है, तो चलिए बच्चों अब आगे बढ़ते हैं। सही अक्षर पर सही का चिन्ह लगाइए। तो बच्चों यहाँ हमें कुछ चित्र दिए गए हैं। इन चित्रों का जिससे नाम शुरू होता है उस नाम का पहला अक्षर पर सही का चिन्ह लगाएँगे। जरा देखो तो बच्चों, पहला चित्र क्या है, जल्दी बताओ। ऋषि, तो आप री के आगे सही का चिन्ह लगा दीजिए। यह है बच्चों झंडा, तो आप झो के आगे सही का चिन्ह लगा दीजिए। इसी तरह ये क्या है बच्चों, यह है ढक्कन, तो आप ढो के आगे सही का चिन्ह लगा दीजिए। और यह है बच्चों पतंग, तो आप प के आगे सही का चिन्ह लगा दीजिए। आगे देखिए, ये है बच्चों त्रिशूल, तो आप त्रि के आगे सही का चिन्ह लगा दीजिए। यह है हल, तो आप ह के आगे सही का चिन्ह लगाइए। आगे बढ़ते हैं, चित्र को सही अक्षर से मिलाइए। तो बच्चों यहाँ कुछ चित्र दिए गए, ठीक है, यहाँ हमें कुछ अक्षर दिए गए, सही चित्र को सही अक्षर से मिलाना है हमें। जरा, जरा देखिए बच्चों किस तरह ये चित्र पहचानो पहले किसका है, औरत का, तो आप औरत को औ से मिला देंगे। वेरी गुड। इसी तरह बच्चों ये क्या है चित्र, छतरी, तो आप छतरी को छ से मिला देंगे। और यह है बच्चों टमाटर, तो आप टमाटर को ट से मिला दीजिए। और यह है बच्चों लट्टू, तो आप लट्टू को ला से मिला दीजिए। वेरी गुड। और ये क्या है बच्चों, यह है अंगूर, तो आप अंगूर को अंग से मिला दीजिए। और ये क्या है बच्चों, ओखली, तो आप ओखली को ओ से मिला दीजिए। और ये है दवात, तो आप दवात को द से मिला दीजिए। और ये क्या है बच्चों, घड़ी, तो आप घड़ी को घा से मिला दीजिए। ठीक है, वेरी गुड। आगे बढ़ते हैं अब हम।
यहाँ देखो बच्चों, चित्र देखकर संबंधित अक्षर लिखिए। बच्चों, यहाँ हमें कुछ चित्र दिए गए हैं, ठीक है? इन चित्रों को देखकर हमें उसके आगे क्या लिखना है, उसका सही अक्षर लिखना है। जैसे कि ये क्या है बच्चों? शलजम। तो आप यहाँ पर श लिखेंगे। वेरी गुड और ये क्या है बच्चों? फल। तो आप यहाँ पर फ लिख दीजिए। ये क्या है बच्चों? तरबूज। तो आप यहाँ पर ता लिख दीजिए। और यह है नल। तो आप यहाँ पर न लिख दीजिए। इसी के साथ बच्चों, यह है बतख। तो आप यहाँ पर ब लिख दीजिए। और यह है बच्चों गमला। तो आप यहाँ पर ग लिख दीजिए। और ये क्या है बच्चों? खरगोश। तो आप यहाँ ख लिखिए। और ये क्या है बच्चों? यह है मछली। तो आप यहाँ पर म लिख दीजिए। और ये है बच्चों आम। तो आप यहाँ पर आ लिख दीजिए। और ये है बच्चों षटकोण। तो आप यहाँ पर श लिख दीजिए, ठीक है? तो चलिए बच्चों, इसी के साथ यह पाठ होता है यहाँ समाप्त। आज हमने जो भी पढ़ा है, आप लोग उसका अच्छे से अभ्यास करिए। अब हम मिलेंगे आपसे अगली कक्षा में। तब तक के लिए बाय बच्चों।